हेलो फ्रेंड्स, क्या हाल है आप सबका। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा फोर्थ चैप्टर, जो कि है हड़प्पा संस्कृति कांस्य युगीन सभ्यता। यह चैप्टर थोड़ा लंबा पड़ता है, इस वजह से हम इस चैप्टर को दो पार्ट में पढ़ेंगे। आज हम पढ़ेंगे part 1 और कल हम पढ़ेंगे इसका पार्ट 2। ठीक है, तो यह चैप्टर किसी भी एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस चैप्टर से बहुत से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आपने सुना भी होगा हड़प्पा सभ्यता के बारे में, मोहनजोदड़ो, लोथल, जो भी जगह हुई हैं इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट हड़प्पा जगह हुई है, तो वो सारे के सारे क्वेश्चन आज इस चैप्टर में आपको देखने को मिलेंगे। इस चैप्टर को हम अच्छे से समझते हैं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आता है आपका भौगोलिक विस्तार। भौगोलिक विस्तार शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कीजिए, ताकि जब भी हम नई वीडियो अपलोड करें तो आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं भौगोलिक विस्तार को। सबसे पहला पॉइंट आता है, इस संस्कृति का उदय ताम्रपाषाणिक पृष्ठभूमि में भारतीय उपमहाद्वीप के पश्चिमोत्तर भाग में हुआ। हड़प्पा सभ्यता कांस्ययुगीन एवं संस्कृति ताम्रपाषाणिक प्राग हड़प्पन है। ठीक है, अब जानते हैं कि इसका नाम हड़प्पा संस्कृति क्यों पड़ा, क्योंकि इसकी जानकारी सबसे पहले 1921 में, वेरी इंपॉर्टेंट ऑप्शन याद रखना, 1921 में पाकिस्तान में अवस्थित हड़प्पा नामक आधुनिक स्थल की आधुनिक स्थल से प्राप्त हुई थी। ठीक है, क्या मतलब है इसका, हड़प्पा एक जगह पड़ती है पाकिस्तान में, उस 1921 में सबसे पहले हड़प्पा की खोज की गई, वहां से साक्ष्य प्राप्त हुए, इस वजह से इसका नाम क्या पड़ गया आपका, हड़प्पा संस्कृति। ठीक है, 1921 में। आगे बढ़ते हैं, भारतीय पुरातत्व विभाग के महानिदेशक जॉन मार्शल के निर्देश में राय बहादुर दयाराम साहनी ने 1921 में हड़प्पा की एक हड़प्पा की राखलदास बनर्जी ने 1922 में मोहनजोदड़ो की खुदाई करवाई। ठीक है, तो वेरी इंपॉर्टेंट, आप इसको डाल सकते हो क्योंकि यहाँ से दो तीन क्वेश्चन बन गए आपके, और एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन बार बार पूछे भी जाते हैं कि किसके निर्देशन में हड़प्पा व मोहनजोदड़ो की खुदाई करवाई गई, तो वो हो गया आपका जॉन मार्शल के निर्देशन में। ठीक है, तो 1921 में हड़प्पा की खोज किसने की, दयाराम साहनी ने, और 1922 में मोहनजोदड़ो की खोज किसने की, राखलदास बनर्जी ने। इसको हमने एक ट्रिक के माध्यम से भी पढ़ा था, ट्रिक थी हमारी हद मोर। ठीक है, हद मोर, है से बन गया था आपका हड़प्पा और द से बन गया था दयाराम साहनी। ठीक है, तो हड़प्पा की खोज किसने की थी, दयाराम साहनी ने, कब, 1921 में। और मोर से बन गया था, मो से बन गया मोहनजोदड़ो, और रे से बना था आपका राखलदास बनर्जी जी। इसकी खोज किसने की थी, मोहनजोदड़ो की, राखलदास बनर्जी ने, कब, 1922 में। ठीक है, तो ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप ध्यान रखना, दोनों के दोनों क्वेश्चन को एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट आता है आपका, परिपक्व हड़प्पा संस्कृति का केंद्र पंजाब और सिंध में मुख्यतः सिंधु घाटी में पड़ता है। इसका जो एरिया बताया गया है कि ये कौन सी जगह पे पड़ता है, जो हड़प्पा संस्कृति थी उसका केंद्र था पंजाब और सिंध में, मुख्यतः सिंधु घाटी के आसपास है। यहीं से इसका विस्तार दक्षिण और पूर्व की ओर हुआ। ठीक है, अब पढ़ते हैं हम हड़प्पाकालीन स्थल महत्वपूर्ण तथ्य। ये तथ्य हैं आपके, यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसमें हम पढ़ेंगे जगह का नाम और वर्तमान में ये जगह कहाँ पर पड़ती है और इसके खोजकर्ता या उत्खननकर्ता कौन थे और कब इनकी खोज की गई और कौन सी नदी प्रमुख नदी है, इनके नदी के आसपास ये बसे हुए थे और कौन सी जगह से क्या क्या हमें साक्ष्य प्राप्त हुए हैं, कौन सी कौन सी चीज़ें वहाँ से हमें मिली हैं। ठीक है, तो ये ग्राफ सा बना रखा है, चार्ट सा बना रखा है, इसको हम करते हैं। सबसे पहला आता है वेरी इंपॉर्टेंट आपका हड़प्पा। ठीक है, हड़प्पा, हड़प्पा कहाँ पे पड़ता है? साहिवाल जिला, पंजी, पश्चिमी पंजाब, पाकिस्तान में, वर्तमान में पाकिस्तान में पड़ता है। ठीक है, इसके उत्खननकर्ता कौन है? राय बहादुर दयाराम साहनी, जैसा कि अभी हमने थोड़ी देर पहले पढ़ा था। मार्टिमर व्हीलर माधव स्वरूप वत्स। ठीक है, इसमें आप एक इंपॉर्टेंट याद रख सकते हो दयाराम साहनी को। ठीक है, इसकी खोज कब हुई? 1921 में। प्रमुख नदी है रावी। ठीक है, रावी नदी के पास पड़ता है। आगे बढ़ते हैं, इससे हम हड़प्पा से हमें क्या क्या साक्ष्य प्राप्त हुए हैं? इससे हमें मिले हैं अन्नागर ओरवली युक्त चबूतरे, कांस्य गाड़ी, पारदर्शी वस्त्र पहने हुए एक मूर्ति, गरुड़ चित्रित मुद्रा, मछुआरों का चित्र, शंख का बैल, कांस्य दर्पण। ठीक है, ये ये हड़प्पा से हमें मिले हैं मछुआरों का चित्र, शंख का बैल, कांस्य दर्पण। ठीक है, आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि कांस्य दर्पण कौन सी जगह से मिला है, तो हड़प्पा से। ठीक है, तो ऐसे आप इसको याद रख सकते हो, एक दो बार इसको रिवाइज करोगे तो ऑटोमेटिक आपको ये याद हो जाएंगे। ठीक है, मछुआरों का चित्र, शंख का बैल, कांस्य दर्पण, ये सब हमने हड़प्पा से प्राप्त किए। उसके बाद आता है आपका मोहनजोदड़ो, वेरी इंपॉर्टेंट। मोहनजोदड़ो से बहुत से क्वेश्चन बनते हैं, धीरे धीरे करके इस चैप्टर में पूरे क्वेश्चंस को हम कवर करेंगे। ठीक है, तो मोहनजोदड़ो पड़ता है आपका लारकाना जिला, सिंध प्रांत, पाकिस्तान में। ठीक है, वर्तमान में पाकिस्तान में पड़ता है। उसके बाद आता है आपका इसकी खोज किसने की? राखलदास बनर्जी ने और मार्टिमर व्हीलर ने। कब? 1922 में। ठीक है, कौन सी नदी के पास पड़ती है जगह? सिंधु नदी के पास। यहाँ से हमें क्या प्राप्त हुए? वेरी इंपॉर्टेंट, बार बार पूछे जाते हैं एग्जाम में। तो यहाँ से हमें प्राप्त हुए हैं विशाल स्नानाघर, पुरोहितों का आवास, सभा भवन, अधिकांश भवनों में कुएं, बसनागार, 16 मकानों का बैरक, कांस्य से निर्मित नग्न महिला मूर्ति, दाढ़ी वाले पुजारी की मूर्ति, चमकते हुए बंदर का चित्र, एक श्रृंगी पशुओं का पशुओं वाली मुद्राएं प्राप्त हुई हैं। ठीक है, इनमें कौन से कौन से इंपॉर्टेंट है जो कि एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। एक तो पूछा जाता है आपका विशाल स्नानाघर, ठीक है, एक सभा भवन कहाँ से प्राप्त हुआ? मोहनजोदड़ो से। एक पूछा जाता है आपका दाढ़ी वाले पुजारी की मूर्ति, और एक पूछा जाता है कांस्य से निर्मित नग्न महिला मूर्ति, ठीक है, ये बार बार एग्जाम में पूछी जाती हैं। तो एक पढ़ा हमने हड़प्पा, दूसरा पढ़ा मोहनजोदड़ो। हड़प्पा की खोज किसने की? दयाराम साहनी ने। मोहनजोदड़ो की राखलदास बनर्जी ने। हड़प्पा की खोज कब की गई? 1921 में, और मोहनजोदड़ो की 1922 में। हड़प्पा से हमें क्या क्या प्राप्त हुए हैं? मछुआरों का चित्र, कांस्य दर्पण आदि। मोहनजोदड़ो से विशाल विशाल स्नानाघर, सभा भवन, कांस्य से निर्मित नग्न महिला की मूर्ति, दाढ़ी वाले पुजारी की मूर्ति, ये सब हमें मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुए हैं, ठीक है। उसके बाद आता है आपका थर्ड लोथल, वेरी इंपॉर्टेंट, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। लोथल आपका अहमदाबाद में पड़ता है, गुजरात में, ठीक है, गुजरात के अहमदाबाद में लोथल पड़ता है। रंगनाथ राव ने इसकी खोज की, या फिर बोल सकते हो कि इसके उत्खननकर्ता। उत्खननकर्ता का मतलब है ये जगह हुई है वहाँ से हमें मिट्टी को हटा हटा के धीरे धीरे हटा के वहाँ से जो भी साक्ष्य प्राप्त हुए हैं उनको निकाला है, ठीक है। तो वो सब कार्य किसके नेतृत्व में हुए, वो उसके खोजकर्ता या उत्खननकर्ता कहलाए। तो इसके हैं लोथल के रंगनाथ राव। इसका टाइम पीरियड रहा है 1955 से उन्नीस सौ बैसठ, ठीक है, उन्नीस सौ पचपन एवं उन्नीस सौ बैसठ में इसकी खोज की गई, या बोल सकते हो इसके बाद जगह जो भी हमें यहाँ से चीज़ें मिली हैं उनको उन्नीस सौ पचपन में और उन्नीस सौ बैसठ में खोद कर निकाला गया। नदी पड़ती है भोगवा, ठीक है, भोगवा। यहाँ से हमें क्या क्या प्राप्त हुआ है? यहाँ से प्राप्त हुआ है गोदीबाड़ा, वृत्ताकार तथा चौकोर अग्निवेदिका, हाथी दांत, स्वर्णाभूषण, दिशामापक यंत्र, फारस की मुहर और घोड़े की मरण मूर्ति और तीन युग्मित समाधियां, चालक लोमड़ी का चिन्ह आदि, ठीक है। तो इसमें आपका पूछा जाता है बार बार गोदीवाड़ा और हाथी दांत। तो गोदीवाड़ा और हाथी दांत कहाँ से प्राप्त हुए हैं आपके? लोथल से, ठीक है। नेक्स्ट आगे चलते हैं, चन्हूदड़ो, वेरी इंपॉर्टेंट, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चन्हूदड़ो पड़ता है आपका सिंध पाकिस्तान में। इसकी खोज किसने की या खननकर्ता कौन है? अर्नेस्ट मेके व एन जी मजूमदार, ठीक है, एन जी मजूमदार। 1935 में इसकी खोज की गई, सिंधु नदी के पास पड़ता है। यहाँ से क्या प्राप्त हुआ है हमें चन्हूदड़ो से? मनके बनाने का कारखाना, वेरी इंपॉर्टेंट, मनके बनाने का कारखाना, बिल्ली का पीछा करते हुए कुत्ते का साक्ष्य, लिपस्टिक, कांस्य गाड़ी, वर्गाकार ईंट, कंघा, तीन घड़ियालों तथा दो मछलियों के अंकन वाली मुद्रा, काजल, पाउडर आदि, ठीक है। तो मन के बनाने का कारखाना कहाँ से प्राप्त हुआ है? चन्हूदड़ो से। लिपस्टिक कहाँ से प्राप्त हुई है? चन्हूदड़ो से, ठीक है। तो ये आपका चन्हूदड़ो हो गया। इसके बाद आता है आपका पांचवा कालीबंगा या कालीबंगन, वेरी इंपॉर्टेंट। ये सारे के सारे अभी बहुत इंपॉर्टेंट आते जा रहे हैं, जहाँ से क्वेश्चन बार बार पूछे जाते हैं। तो कालीबंगा पड़ गया आपका हनुमानगढ़ राजस्थान में, ठीक है। अमलानंद घोष, ब्रजवासी लाल बी बी लाल एवं बी के थापर ने इसकी खोज की उन्नीस सौ तिरपन एवं 1960 में। घग्गर नदी पड़ती है। यहाँ से हमें क्या प्राप्त हुआ है? पूछा जाता है ज्यादातर कि कौन सी जगह से हमें कौन सा साक्ष्य प्राप्त हुआ है।
तो कालीबंगा से हमें प्राप्त हुए हैं जुते हुए खेत का साक्ष्य, भूकंप के साक्ष्य, अग्नि हवन कुंड, अलंकृत ईंट, चूड़ियां, संभवतः एक साथ फल बोने के साक्ष्य, लकड़ी की नाली। ठीक है, जुते हुए खेत का साक्ष्य, भूकंप के साक्ष्य, अग्नि हवन कुंड, अलंकृत ईंट, चूड़ियां, संभवतः एक साथ फसल बोने के साक्ष्य, लकड़ी की नाली हमें कालीबंगा से प्राप्त हुई है। ठीक है, अगला आता आपका राखीगढ़ी, वेरी इंपॉर्टेंट, HSSC के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि यह जगह हिसार के हरिया-, हरियाणा के हिसार में पड़ती है। ठीक है, तो इस वजह से HSSC में यहाँ से बहुत बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो जगह होगी राखीगढ़ी और वर्तमान में हरियाणा के हिसार में पड़ती है। इसके उत्खननकर्ता कौन है? सूरजभान। कब की गई? उन्नीस सौ उनहत्तर में। ठीक है, नदी कौन सी पड़ती है? घग्गर। और यहाँ से क्या प्राप्त हुए हैं? यहाँ से प्राप्त हुए हैं ताम्र उपकरण, हड़प्पा लिपि युक्त मुद्रा प्राप्त हुई है। ठीक है, तो यहाँ से पूछा जाता है क्वेश्चन की राखीगढ़ी जगह कहाँ पे पड़ती है, तो हिसार के हरियाणा सॉरी हरियाणा के हिसार में। और इसके उत्खननकर्ता कौन है? तो सूरजभान जी। कब की गई? उन्नीस सौ उनहत्तर में। प्रमुख नदी कौन सी है? घाघर। ठीक है, ताम्र उपकरण और हड़प्पा लिपि युक्त मुद्रा प्राप्त की गई है यहाँ से। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आता है आपका कोट दीजी। ठीक है, कोट दीजी ये कुछ एक और जगह ही है जहाँ से क्वेश्चन कम पूछे जाते हैं, फिर भी हम इसको रिवाइज करते हैं एक बार। कोट दीजी पड़ती है सिंध पाकिस्तान में। धुरिये एवं फजल अहमद खान ने इसके उत्खननकर्ता हैं। उन्नीस सौ पचपन और उन्नीस सौ सत्तावन में इसकी खोज हुई है। सिंधु नदी पड़ती है। चित्रित मृद भांड, मातृदेवी की मूर्तियां, मन के कांस्य की अंगूठियां, पत्थर के बाणागर आदि प्राप्त हुए हैं यहाँ से। एक और HSSC का क्वेश्चन आ गया यहाँ से। बनावली, बनावली जगह पड़ती है आपकी हरियाणा के हिसार में। ठीक है, इसके उत्खननकर्ता कौन है? R S Bisht. R S Bisht, Ravinder Singh Bisht इसके उत्खननकर्ता हैं। कब की गई? उन्नीस सौ तिहत्तर में। कौन सी नदी पड़ती है? सरस्वती नदी। ठीक है, तो बनावली जो कि हरियाणा के हिसार में पड़ती है, रविंद्र सिंह बिष्ट इसके उत्खननकर्ता है। उन्नीस सौ तिहत्तर में खोज की गई, सरस्वती नदी पड़ती है। यहाँ से हमें क्या प्राप्त हुए हैं? यहाँ से मिट्टी का हल, सड़कों पर बैलगाड़ी के पहिए का साक्ष्य, जौ के दाने, धावन पात्र, मोहरे, कसौटी आदि यहाँ से हमें प्राप्त हुए हैं। ठीक है, तो मिट्टी का हल, सड़कों पर बैलगाड़ी के पहिए का साक्ष्य, जौ के दाने, धावन पात्र हमें हरियाणा के हिसार जिले के बनावली जगह से प्राप्त हुए हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। रोपड़, रोपड़ जगह कहाँ पे पड़ती है आपकी? रूपनगर पंजाब में। यज्ञदत्त शर्मा इसके उत्खनन करता है। उन्नीस सौ पचपन में इसकी खोज की गई, सतलुज नदी के पास पड़ती है। तांबे की कुल्हाड़ी, वेरी इंपॉर्टेंट, तांबे की कुल्हाड़ी कहाँ से प्राप्त हुई है? रोपड़ जगह से, जो कि पंजाब में पड़ती है।
और मानव के साथ कुत्ते को दफनाने का साक्ष्य सेलखड़ी की मोहर, ठीक है। तांबे की कुल्हाड़ी कहाँ से प्राप्त हुई है? रोपड़ जगह से। आगे बढ़ते हैं, आगे आता आपका रंगपुर। रंगपुर कहाँ पे पड़ता है? गुजरात के काठियावाड़ में। एस आर राव इसके उत्खनन करता है। उन्नीस सौ चौवन में इसके खोज की गई। भादर या मादर नदी के पास पड़ता है। ज्वार बाजरा, तीन संस्कृतियों के अवशेष, नालियां, कच्ची ईंटों के दुर्ग, धान की भूसी, ये सब अवशेष हमें कहाँ से प्राप्त हुए हैं? रंगपुर से। आगे बढ़ते हैं, आलमगीरपुर। आलमगीरपुर पड़ता है मेरठ में, उत्तर प्रदेश के मेरठ में। यज्ञदत्त शर्मा इसके उत्खनन करता है। उन्नीस सौ अट्ठावन में इसकी खोज की गई। हिडन नदी के पास पड़ता है। मृद भांडों पर रंगीन चित्रकारी कहाँ से प्राप्त हुए हैं? आलमगीरपुर से, ठीक है। उसके बाद आता आपका सुतका गेंडोर, बलूचिस्तान पाकिस्तान में पड़ता है। ऑरेंज स्टाइन जॉर्ज डेल्स इसके उत्खनन करता है। उन्नीस सौ सत्ताईस एवं उन्नीस सौ बासठ में इसकी खोज की गई है। यह खोदा गया है वहाँ से जगहों को। दासक नदी के पास पड़ता है। तीन संस्कृतियों के साक्ष्य, प्राकृतिक चट्टान पर अवस्थित मानव अस्थि राख से भरा बर्तन, बेबीलोन से व्यापार का साक्ष्य, बंदरगाह आदि हमें सुतका गेंडोर से प्राप्त हुए हैं, ठीक है। अगला आता आपका मांडा, जम्मू कश्मीर में पड़ता है। जगपति जोशी इसके उत्खनन करता है। उन्नीस सौ बयासी में खोज की गई। चेनाब नदी पड़ती है पास में। यहाँ से में प्राप्त हुआ है चर्ट ब्लेड हड्डी से निर्मित बाणाग्र मुहरों के साक्ष्य, ठीक है। ब्लेड कहाँ से प्राप्त हुई है? मांडा से, जम्मू कश्मीर जो पड़ता है। जगपति जोशी इसके उत्खनन करता है, ठीक है। अगला पढ़ते हैं सुतका को पेरिन बलूचिस्तान में जॉर्ज डेल्स इसके उत्खनन करता है। उन्नीस सौ बासठ में सादिकोर नदी के पास। और दो टीले पड़ते हैं न, सॉरी दो टीले व मृतभांड के साक्ष्य हमें यहाँ से प्राप्त हुए हैं। उसके बाद आता है आपका सूरकोटदा, कच्छ गुजरात में पड़ता है। जगपति जोशी इसके उत्खनन करता है। उन्नीस सौ चौसठ में खोज की गई। सरस्वती नदी पड़ती है। कलश समाधान, घोड़े की हड्डी, तराजू का पलड़ा, चिनाई वाले भवनों के साक्ष्य हमें यहाँ से प्राप्त हुए हैं, ठीक है। तो आपको यहाँ से सारे के सारे याद नहीं करने, इसमें इंपॉर्टेंट है आपके एक तो हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, लोथल, चन्हूदड़ो, कालीबंगा और राखीगढ़ी, रोपड़, बनावली, ठीक है। ये कुछ एक जगह है। मांडा इंपॉर्टेंट, जहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन बार बार पूछे जाते हैं। और भी आप एक बार रिवाइज जरूर कर लेना ताकि आपको अगर क्वेश्चन पूछे तो पजल न हो, ठीक है।
ये पूरा का पूरा ग्राफ है आपका, इसको एक दो बार आप रिवाइज करोगे तो ऑटोमेटिक आपको याद हो जाएंगे और जैसे जैसे इनके क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करोगे तो ये आपको कंठस्थ हो जाएंगे। आगे बढ़ते हैं। हड़प्पा के अंतर्गत पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान का ही भाग नहीं बल्कि गुजरात, राजस्थान, हरियाणा और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के सीमांत भाग भी सम्मिलित थे। ठीक है, तो ये जगह बताई गई है कि हड़प्पा कहाँ से कहाँ तक फैली हुई थी हड़प्पा की संस्कृति। तो पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान ही नहीं बल्कि गुजरात, राजस्थान, हरियाणा के पश्चिमोत्तर उत्तर प्रदेश और हरियाणा और पश्चिम उत्तर प्रदेश का भाग भी शामिल थे। इसका फैलाव उत्तर में जम्मू से लेकर दक्षिण में नर्मदा के मुहाने तथा पश्चिम में बलूचिस्तान मकरान तट से लेकर पूर्व में मेरठ तक था। ठीक है, हड़प्पा संस्कृति का फैलाव बताया गया है, ये इसका विस्तार दे रखा है, मैप के द्वारा इसको दर्शाया गया है। ठीक है, आप इसको एक बार देख लेना। इसमें हम आगे बढ़ते हैं। काल निर्धारण। काल निर्धारण के बारे में अभी हम पढ़ेंगे कि हड़प्पा संस्कृति का समय कब से कब तक रहा है। तो इसमें अलग अलग विशेषज्ञों का अलग अलग तथ्य रहा है, तो वो सारे के सारे अभी हम पढ़ेंगे कि कौन से विशेषज्ञ या बोल सकते हो विद्वान इसको कितना समय मानते हैं, किस समय से किस समय तक इसका समय का निर्धारण करते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। सिंधु सभ्यता की तिथि को निर्धारित करना भारतीय पुरातत्व का विवादग्रस्त विषय है। जैसा कि मैंने अभी बताया था कि सभी अलग अलग टाइम पीरियड इसका बता रहे हैं, तो यह विवादग्रस्त विषय है। यह सभ्यता आरंभ से ही विकसित रूप में दिखाई पड़ती है तथा इसका पतन भी आकस्मिक प्रतीत होता है। ऐसी स्थिति में कुछ भी निश्चित तौर पर नहीं कहा जा सकता। वेरी इंपॉर्टेंट, इस क्षेत्र में सर्वप्रथम प्रयास जॉन मार्शल का रहा है। सर्वप्रथम प्रयास किसका रहा है? जॉन मार्शल का। उन्होंने 1931 में इस सभ्यता की तिथि लगभग 3250 ईस्वी से 2750 ईस्वी निर्धारित किया था। ठीक है, जॉन मार्शल ने 3250 से 2750 ईस्वी निर्धारित इसका टाइम पीरियड किया था। ठीक है, ये एक पॉइंट दे रखा है। रेडियो कार्बन 14 C14, जैसा कि हमने फर्स्ट चैप्टर में पढ़ा था, जैसी नवीन जिस जिसके द्वारा हम जो साक्ष्य मिले हैं उनमें कार्बन की उपस्थिति के आधार पर यह अनुमान लगा सकते हैं कि यह चीज़ कितनी पुरानी है। ठीक है, तो उसके आधार पर बताया गया है कि रेडियो कार्बन 14 जैसी नवीन विश्लेषण पद्धति के आधार पर हड़प्पा सभ्यता की तिथि 2350 से 1750 माना है, जो कि सर्वाधिक मान्य है। ठीक है, 2350 ईस्वी पूर्व से 1750 ईस्वी पूर्व माना गया है रेडियो कार्बन 14 की विधि के द्वारा। ठीक है, इसके बाद ये कुछ एक एक ग्राफ दे रखा है कि कुछ एक विद्वानों हैं जिन्होंने अपना अपना टाइम पीरियड बताया कि हड़प्पा का टाइम पीरियड ये से ये रहा है। ठीक है, इनको देखते हैं एक बार।
तो सबसे पहले आता है आपका जॉन मार्शल, जैसा कि अभी हमने पढ़ा था बत्तीस सौ पचास ईस्वी पूर्व से सत्ताईस सौ पचास ईस्वी पूर्व। उसके बाद आते हैं आपके अर्नेस्ट मेके, ये अट्ठाईस सौ से पच्चीस सौ ईस्वी पूर्व बताते हैं। माधव स्वरूप वत्स, ये पैंतीस सौ ईस्वी पूर्व से सत्ताईस सौ ईस्वी पूर्व बताते हैं। सी जे गेड तेईस सौ ईस्वी पूर्व से सत्रह सौ पचास ईस्वी पूर्व बताते हैं। मार्टिमर व्हीलर पच्चीस सौ ईस्वी पूर्व से पंद्रह सौ ईस्वी पूर्व बताते हैं। फेयर सर्विस दो हज़ार ईस्वी पूर्व से पंद्रह सौ ईस्वी पूर्व बताते हैं। रेडियो कार्बन तेईस सौ पचास ईस्वी पूर्व से सत्रह सौ पचास ईस्वी पूर्व बताते हैं। एन सी ई आर टी, जो एन सी ई आर टी की बुक्स हैं उनमें लिखा गया है पच्चीस सौ से अठारह सौ ईस्वी पूर्व, ठीक है। एन सी ई आर टी का पूछे तो पच्चीस सौ से अठारह सौ ईस्वी पूर्व हम जो कि मानकर चलते हैं। उसके बाद आता है डी पी अग्रवाल, वो बताते हैं आपका तेईस सौ ईस्वी पूर्व से सत्रह सौ ईस्वी पूर्व इसका टाइम पीरियड बताते हैं, ठीक है। अभी हम पढ़ते हैं हड़प्पा के चार भौगोलिक स्थल। भौगोलिक स्थल का मतलब है कि इसका फैलाव कहाँ से कहाँ तक हो रखा था, ठीक है। तो इसको एक बार मैप के थ्रू देखते हैं और उसके बाद हम इसके पॉइंटों को पढ़ते हैं। देखिए, ये सबसे पहले उत्तर में पड़ता है आपका मांडा, ये पहला पॉइंट मांडा ही दे रखा है, तो मांडा, उसके बाद आलमगीरपुर, आलमगीर के बाद दे रखा आपका दैमाबाद, दैमाबाद के बाद ये दे रखा है पश्चिम में सुतका गेंडोर, ठीक है। ये सारे के सारे देखिए मिला दिए हैं इन्होंने, ये मिला रखे हैं इस प्रकार, ठीक है। तो ये आपका एक ग्राफ के थ्रू, मैप के थ्रू दिखा रखा है कि इसकी जो भौगोलिक स्थल हैं जो इसके बोल सकते हो, और आपके उत्तर में ये आपका मांडा सबसे ऊपर पड़ता है, दक्षिण में दैमाबाद, पश्चिम में सुतका गेंडोर, आलमगीरपुर ये पूर्व में पड़ता है, ठीक है। तो ये मैप में दिखा रखे हैं। अभी हम इसकी पॉइंटों को पढ़ते हैं। सबसे पहले जो चार भौगोलिक स्थल हैं मांडा को और उसके बाद आलमगीरपुर को, ऐसे ऐसे करके ये चारों पॉइंट हम पढ़ते हैं इसकी पूरी डिटेल को, ठीक है। तो ये आप इसका मैप एक बार देख लेना। तो सबसे पहले आता है आपका मांडा। मांडा यह स्थल अखनूर जिले में चिनाब नदी के दक्षिणी तट पर स्थित है। यह विकसित हड़प्पा सभ्यता का सर्वाधिक उत्तरी स्थल है। इसका उत्खनन उन्नीस सौ बयासी में जगपति जोशी व मधुबाला ने करवाया था, ठीक है। तो मांडा का उत्खनन कब किया गया? उन्नीस सौ बयासी में। किसने करवाया? जगपति जोशी व मधुबाला ने करवाया, ठीक है, जो कि अखनूर जिले में चिनाब नदी के दक्षिणी तट पर स्थित है, सबसे उत्तरी स्थल है। अगर पूछे, यहाँ से क्वेश्चन पूछेगा हड़प्पा सभ्यता का सर्वाधिक उत्तरी स्थल कौन सा है, तो सर्वाधिक उत्तरी स्थल हो गया आपका मांडा, ठीक है। जिस प्रकार भारत का उत्तरी बिंदु, दक्षिणी बिंदु, इस प्रकार उत्तर पूर्वी बिंदु, पश्चिमी बिंदु पूछते हैं, उसी प्रकार हड़प्पा का बताया गया है कि यह उत्तरी बिंदु है, ठीक है, उत्तरी स्थल है। तो मांडा में तीन सांस्कृतिक स्थल प्राक सैंधव, विकसित सैंधव एवं उत्तर सैंधव हैं, ठीक है, तीन सांस्कृतिक स्तर हैं मांडा में।
आगे बढ़ते हैं आलमगीरपुर। आलमगीरपुर के बारे में बताया गया है, यह स्थल मेरठ जिले में हिंडन नदी यमुना की सहायक के तट पर है। हिंडन नदी जो कि यमुना की सहायक नदी है उसके तट पर स्थित है मेरठ जिले में। इस स्थल की खोज किसने की और कब की? उन्नीस सौ अट्ठावन में भारत सेवक समाज संस्था द्वारा की गई। इसका उत्खनन कार्य यज्ञदत्त शर्मा द्वारा किया गया था। यह सिंधु सभ्यता का सर्वाधिक पूर्वी स्थल है। ठीक है, उत्तरी हो गया मांडा, पूर्वी हो गया आलमगीरपुर। ठीक है, अभी आता आपका दैमाबाद। यह स्थल महाराष्ट्र के अहमदनगर जिले में प्रवरा नदी के बाएं किनारे पर स्थित है। दैमाबाद सिंधु सभ्यता का सबसे दक्षिणी बिंदु हो गया। ठीक है, दक्षिणी स्थल हो गया आपका। उसके बाद आता आपका सुतकांगे डोर। ठीक है, सुतकांगे डोर यह दासक नदी के किनारे स्थित सभ्यता का सबसे पश्चिमी स्थल है। इसकी खोज उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में सर मार्क ओरेल स्टाइन ने की थी। हड़प्पा संस्कृति का संपूर्ण क्षेत्र त्रिभुजाकार है तथा इसका क्षेत्रफल एक सॉरी बारह लाख निन्यानवे हजार छह सौ वर्ग किलोमीटर है। ठीक है, यहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है आपका एक कि पहला तो हो गया दक्षिणतम सॉरी पश्चिमतम बिंदु कौन सा हो गया या पश्चिमी स्थल कौन सा हो गया, सुतकांगे डोर हो गया। ठीक है, जिसकी खोज उन्नीस सौ सत्ताईस में सर मार्क ओरेल स्टाइन ने की थी। ठीक है, एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि भाई हड़प्पा का जो आकार है वह किस प्रकार का है, तो वह त्रिभुजाकार है। ठीक है, और इसका क्षेत्रफल कितना बताया गया है, बारह लाख निन्यानवे हजार छह सौ वर्ग किलोमीटर। हड़प्पा का जो संस्कृति फैली हुई थी, कितनी जगह में फैली हुई थी, वह एरिया है आपका बारह लाख निन्यानवे हजार छह सौ वर्ग किलोमीटर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। केवल सात सैंधव स्थलों को नगर की संज्ञा दी गई है जो निम्न है। हड़प्पा, मोहनजोदड़ो जो मैंने बताए थे कि ये इंपॉर्टेंट है, जिनसे बार बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वो आपके बताए गए हैं कि सात सैंधव स्थल को नगर की संज्ञा दी गई है, तो वो आपके हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, चंदूदड़ो, लोथल, कालीबंगा, बनावली और धोलावीरा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है आपका इसमें पंजाब में हड़प्पा और सिंध में मोहनजोदड़ो। मोहनजोदड़ो अर्थात मृतकों का टिल्ला। आपसे क्वेश्चन पूछेगा वेरी इंपॉर्टेंट कि मृतकों का टिल्ला निम्नलिखित में से किसे कहा जाता है, तो मोहनजोदड़ो को मृतकों का टिल्ला कहा जाता है। ये दोनों के दोनों हड़प्पा और मोहनजोदड़ो पाकिस्तान में पड़ते हैं। दोनों एक दूसरे से चार सौ तिरासी किलोमीटर दूर स्थित थे तथा सिंधु नदी द्वारा जोड़े जुड़े हुए थे। ठीक है, ये बताया गया है कि मोहनजोदड़ो और हड़प्पा कहाँ पे पड़ते हैं, पाकिस्तान में, और दोनों के बीच की दूरी चार सौ तिरासी किलोमीटर थी और यह सिंधु नदी द्वारा जुड़े हुए थे। नेक्स्ट आता है आपका नगर योजना और संरचनाएं। ठीक है, नगर योजनाएं किस प्रकार की थी और संरचनाएं उनकी किस प्रकार वो बसे हुए थे, वो सब बातें बताया गया है। ठीक है, इसमें पढ़ते हैं।
हड़प्पा संस्कृति की प्रमुख विशेषता इसकी नगर योजना प्रणाली थी। हड़प्पा और मोहनजोदड़ो दोनों नगरों ने अपने अपने के अपने अपने दुर्ग थे जहां शासक वर्ग के लोग रहते थे। ठीक है, हड़प्पा संस्कृति की प्रमुख विशेषता यही रही कि इसकी नगर योजना प्रणाली थी और हड़प्पा और दो, मोहनजोदड़ो दोनों नगरों के अपने अपने दुर्ग जहां पर शासक वर्ग के लोग रहते थे। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आता है आपका, नगरों में बने भवनों के बारे में विशिष्ट बात यह थी कि ये जाल ग्रिड की तरह व्यवस्थित थे। सड़कें एक दूसरे को समकोण पर बनाते हुए काटती थी तथा नगर अनेक खंडों में विभक्त थे। यहाँ से क्वेश्चन पूछेगा कि कौन सी संस्कृति की सड़कें समकोण पर काटती थी, तो हड़प्पा संस्कृति की सड़कें एक दूसरे को समकोण पर काटती थी। ठीक है, एक ग्रिड बना हुआ था, जाल बना हुआ था। ठीक है, उसके बाद आता है आपका घरों का निर्माण एक सीधी सड़क सॉरी एक सीध में सड़कों के किनारे व्यवस्थित रूप में किया गया था। दरवाजे और खिड़कियां सड़क की ओर न खुलकर पीछे की ओर खुलते थे। भवन दो मंजिले भी थे। घरों के घरों में कई कमरे, रसोई घर, स्नानागार तथा बीच में आंगन की व्यवस्था थी। ठीक है, बताया गया है कि किस प्रकार घर थे, तो इसमें बताया गया है कि हड़प्पा संस्कृति के जो लो, लोगों के घर थे वो एक व्यवस्थित तरीके से बने हुए थे। ठीक है, यूँ नहीं है कि एक कहीं पे है एक कहीं पे है, ये ऐसा नहीं था, एक व्यवस्थित तरीके से बना हुआ था। सड़कें जो थी उनकी समकोण पर काटती थी। दरवाजे और खिड़कियां जो थे वो सड़क की तरफ न खुलकर पीछे की ओर खुलते थे। भवन दो मंजिले भी थे, घर दो मंजिले भी बने हुए थे। ठीक है, और घरों में कई कई कमरे होते थे, रसोई घर भी होते थे, स्नाना घर भी होते थे और बीच में आंगन की भी व्यवस्था थी। ठीक है, स्नाना घर से अभी हम क्वेश्चन भी पढ़ेंगे, विशाल स्नाना घर हमें कहाँ से प्राप्त हुआ है। तो ये हो गया आपका नगर योजना और संरचनाएं। उसके बाद आता आपका मोहनजोदड़ो का सबसे महत्वपूर्ण सार्वजनिक स्थल विशाल स्नानागार है। जैसे कि मैंने अभी बताया था कि स्नानागार के बारे में क्वेश्चन पढ़ेंगे और जो कि एग्जाम में बहुत बहुत बार पूछा गया है कि विशाल स्नानागार हमें कहाँ से प्राप्त हुआ है, तो विशाल स्नानागार हमें मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ है। यह इसकी लंबाई चौड़ाई बताई गई है कि यह 11.88 मीटर लंबा, 7.01 मीटर चौड़ा और 2.4 मीटर गहरा है। ठीक है, विशाल स्नानागार। इसमें उतरने के लिए उत्तर तथा दक्षिण की ओर सीढ़ियाँ बनी हुई हैं। स्नानागार का फर्श पक्की ईंटों का बना है तथा इसके मध्य में स्नान कुंड स्थित था। ठीक है, मध्य में स्नान कुंड स्थित था। तो इसकी लंबाई चौड़ाई गहराई बताई है और कहाँ पर मिला है, ये सबसे इम्पोर्टेंट बात ये है कि ये मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ है। ठीक है, मोहनजोदड़ो में विशाल स्नानागार मिला है। इस विशाल स्नानागार का उपयोग सार्वजनिक रूप से धर्मानुष्ठान संबंधी स्नान के लिए होता था। ठीक है, अगर क्वेश्चन पूछे कि विशाल स्नानागार का उपयोग किसके लिए होता था, तो धर्मानुष्ठान के लिए होता था। ठीक है, नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे।
आता आपका जॉन मार्शल ने विशाल स्नानागार को विश्व का आश्चर्यजनक निर्माण बताया था। यह जल पूजा का एकमात्र साक्ष्य है। ठीक है, तो जॉन मार्शल ने विशाल स्नानागार को विश्व का आश्चर्यजनक निर्माण बताया था। यह जल पूजा का एकमात्र साक्ष्य है। मोहनजोदड़ो में एक अनानागार मिला है, जो कि अनानागार का मतलब है अनाज वगैरह को संग्रहित करके रखते थे, अनाज वगैरह जहाँ पर वो डालते थे। ठीक है, मोहनजोदड़ो से ही प्राप्त हुआ है, जो कि पैंतालीस पॉइंट इकहत्तर मीटर लंबा और पंद्रह पॉइंट तेईस मीटर चौड़ा है। मोहनजोदड़ो की जल निकास प्रणाली भी अद्भुत थी। लगभग सभी नगरों के प्रत्येक छोटे या बड़े मकान में प्रांगण और स्नानागार होते थे। ठीक है, हड़प्पा के दुर्ग में छह स्नानागार मिले हैं, जो ईंटों के बने चबूतरों पर दो पंक्तियों में खड़े हैं। प्रत्येक स्नानागार की लंबाई पंद्रह पॉइंट दो मीटर और चौड़ाई छः पॉइंट नौ मीटर है। ठीक है, कालीबंगा के अनेक घरों में कुएं पाए गए हैं। वेरी इंपॉर्टेंट, कुओं कुएं कहाँ से, कौन सी जगह से पाए गए हैं? तो कालीबंगा से। घरों का पानी बहकर सड़कों तक आता था, जहां इनके नीचे मोरियां बनी हुई थी। ये मोरियां ईंटों तथा पत्थरों की तख्तियों से ढकी रहती थी। सड़कों की इन मोरियों में नरमोखे मेन होल भी बने थे। ठीक है, ये हो गई इसकी नगर योजना और संरचनाएं। अब पढ़ते हैं कृषि। कृषि किस प्रकार की थी उस समय, किस क्या क्या वो उस समय उगाते थे, क्या क्या हमें वहाँ से कौन सी कौन सी फसलों के बीज हमें प्राप्त हुए हैं। ठीक है, तो वर्तमान में सिंधु प्रदेश में पहले की अपेक्षा बहुत कम वर्षा होती है, इसलिए यह प्रदेश अब उतना उपजाऊ नहीं रहा। कहने का मतलब यह है कि उस समय यह बहुत ही उपजाऊ रहा है, क्योंकि उस समय वर्षा वगैरह ठीक होती थी। आजकल उस जगह पर वर्षा कम होती है। यहाँ के समृद्ध देहातों और नगरों को देखने से ज्ञात होता है कि प्राचीन काल में यह प्रदेश अत्यधिक उपजाऊ था, जैसा कि मैंने बताया। गांव की रक्षा के लिए खड़ी की गई पक्की ईंटों की दीवारों से स्पष्ट होता है कि बाढ़ प्रत्येक वर्ष आती थी। ठीक है, सिंधु सभ्यता के लोग बाढ़ उतर जाने पर नवंबर के महीने में बाढ़ वाले मैदानों में बीज बो देते थे और अगली बाढ़ के आने से पहले अप्रैल महीने में गेहूं और जौ की फसल काट लेते थे। ठीक है, तो उस समय बाढ़ आती थी तो वो क्या करते थे कि नवंबर में के महीने में बाढ़ वाले मैदानों में बीज बो देते थे और अगली बार बाढ़ आए उससे पहले वह अप्रैल महीने में गेहूं और जौ की कटाई कर लेते थे। कालीबंगा में प्राक हड़प्पा के जो कुंड हल रेखा देखे गए हैं, उनसे अनुमान लगाया जाता है कि हड़प्पा काल में राजस्थान में हल का प्रयोग होता था। ठीक है, तो कालीबंगा जो जगह है उसमें हल रेखा, जैसे कि हम हल को चलाते हैं तो एक जगह ऐसी बन जाती है, तो वो देखी गई है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि हड़प्पा काल में राजस्थान में हल का प्रयोग होता था। सिंधु सभ्यता के लोग गेहूं, जौ, राई, मटर आदि अनाज पैदा करते थे।
उन्हें नौ प्रकार की फसलों का ज्ञान था। अगर क्वेश्चन पूछे कि सिंधु सभ्यता के लोगों को कितनी प्रकार की फसलों का ज्ञान था, तो नौ प्रकार की। वे दो किस्म का गेहूं और जौ उगाते थे। इसके अतिरिक्त वे तिल और सरसों भी उगाते थे। सबसे पहले कपास उत्पादन करने का श्रेय सिंधु सभ्यता के लोगों को जाता है, क्योंकि कपास का उत्पादन सबसे पहले सिंधु क्षेत्र में हुआ, इसलिए यूनान के लोग इसे सिंडन कहने लगे। ठीक है, यूनान के लोग इसे क्या कहने लगे? सिंडन। कपास उत्पादन का श्रेय सबसे पहले सिंधु सभ्यता के लोगों को जाता है। अगला क्वेश्चन आता है आपका, चावल के उत्पादन के साक्ष्य लोथल व रंगपुर से मिले हैं। जैसा कि अभी हमने पढ़ा था कि जगह और उसके खोजकर्ता और वर्तमान में कहाँ पर पड़ती है वहाँ पे भी हमने पढ़ा था। ठीक है, तो लोथल व रंगपुर से हमें चावल के साक्ष्य मिले हैं। अब ये कृषि के बारे में पढ़ रहे हैं तो ये बार बार क्वेश्चन आपके रिवाइज हो रहे हैं, इससे आपको याद करने में बहुत ही आसानी होगी। गन्ना का कोई साक्ष्य नहीं मिला। लोथल व सौराष्ट्र के से बाजरे की खेती एवं रोजदी गुजरात से रागी के विषय में साक्ष्य मिले हैं। सिंधुवासी हल के प्रयोग से परिचित थे। कालीबंगा के प्राग सिंधु काल के हल से जुते हुए उन तथा उन खेत तथा उनमें से सरसों की खेती के साक्ष्य मिले हैं। ठीक है, जैसा कि अभी हमने थोड़ी देर पहले पढ़ा था, कालीबंगा से हल के प्राप्त साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में बहावल सॉरी बहावलपुर जिले में स्थित चोलिस्तान व भारत के हरियाणा राज्य के फतेहाबाद जिले में स्थित बनावली से मिट्टी का बना हुआ खिलौना हल मिला था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। खिलौना का हल जो खिलौने के रूप में हल प्राप्त हुआ था। ठीक है, इसमें आगे बढ़ते हैं। आगे आता आपका पशुपालन। ठीक है, पशुपालन किस प्रकार का था उस टाइम पे उसको पढ़ते हैं। अलग अलग पॉइंट बनाए गए हैं। सबसे पहले नगर योजना एवं संरचनाएं पढ़ी, उसके बाद कृषि पढ़ा, अब पशुपालन पढ़ रहे हैं, उसके बाद शिल्प और तकनीकी ज्ञान पढ़ेंगे और उसके बाद हम पढ़ेंगे व्यापार वगैरह के बारे में। तो हर पॉइंट अलग अलग यहाँ पर हमें देखने को मिलेंगे। ठीक है, हड़प्पाई लोग बैल, गाय, भैंस, बकरी, भेड़ और सुअर पालते थे। इन्हें कुब्बड़ वाला सांड विशेष प्रिय था। अगर पूछे कि कुब्बड़ वाला सांड किसे विशेष प्रिय था, तो वो था हड़प्पाकालीन लोगों को, सिंधु सभ्यता वाले लोगों को कुब्बड़ वाला सांड विशेष प्रिय था। इसके अतिरिक्त ये गधे और ऊँट भी रखते थे। ठीक है, कुत्ते प्रारंभ से ही पालतू जानवरों में रहे हैं। जैसा कि हमने पिछले चैप्टर में पढ़ा था कि मनुष्य ने सबसे पहले कुत्ते को पालना भी प्रारंभ कर दिया था। बिल्ली भी पाली जाती थी। कुत्ता और बिल्ली दोनों के पैरों के निशान मिले हैं। ठीक है, सिंधुवासी हाथी व घोड़े से परिचित तो थे, लेकिन वे उन्हें पालतू बनाने में सफल नहीं हो सके थे, क्योंकि हाथी व घोड़े पाए जाने के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं, परंतु पालने के साक्ष्य प्रमाणित नहीं हो सके हैं। ठीक है, हाथी घोड़े को जानते तो थे लेकिन उनको पालते नहीं थे, क्योंकि उनके साक्ष्य प्राप्त हुए हैं वो वहाँ पर उपस्थिति के, लेकिन पालने पालने के साक्ष्य प्राप्त नहीं हुए हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। घोड़े के अस्तित्व का संकेत मोहनजोदड़ो के ऊपरी सतह से तथा लोथल में मिली एक संदिग्ध मृण्मूर्ति टेराकोटा से मिला है। हड़प्पा काल में गेंडा का प्रमाण आमरी से मिला है। बंदर, भालू, खरहा आदि जंगलों जंगली जानवरों का भी ज्ञान था। इसकी पुष्टि मुहरों, ताम्रप्रशस्तियों आदि पर अंकित इनके चित्रों से होती है। शेर का कोई साक्ष्य नहीं मिला है। गुजरात के पश्चिम में अवस्थित सुरकोटदा के में घोड़े के अवशेषों के मिलने की पुष्टि हुई है। हड़प्पाई लोगों को हाथी का ज्ञान था और ये गेंडे से भी परिचित थे। ठीक है, ये हो गया आपका पशुपालन। उसके बाद आता आपका शिल्प और तकनीकी ज्ञान। हड़प्पाई लोग कांस्य के निर्माण और प्रयोग से भलीभांति परिचित थे। सामान्यतः कांसा तांबे में टिन को मिलाकर धातु शिल्पियों द्वारा बनाया जाता था। जैसा कि हमने ताम्रपाषाणी युग में पढ़ा था कि मनुष्य ने सबसे पहले किस धातु का प्रयोग किया, तो वो थी आपकी तांबा। ठीक है, तो उसके बाद टाइम भी टाइम बीतता गया और इसमें बताया गया कि हड़प्पाई लोग जो थे वो कांस्य के निर्माण से परिचित थे। आपसे क्वेश्चन पूछे क्वेश्चन पूछेगा कि क्या हड़प्पा के लोग कांस्य के निर्माण को जानते थे या फिर वो कांस्य का प्रयोग करते थे, तो आपका आंसर होगा हाँ, वो कांस्य के निर्माण से भली भांति परिचित थे। कांस्य किस प्रकार बनाया जाता है? तांबे व टिन को मिलाकर कांस्य का निर्माण किया जाता है। अगला क्वेश्चन आपका, तांबा राजस्थान की खेतड़ी में के ताम्र खानों से मंगाया जाता था, टिन अफगानिस्तान से मंगाया जाता था। ठीक है, तो तांबा राजस्थान की खेतड़ी के ताम्रखानों से और टिन अफगानिस्तान से, और तांबे और टिन को मिलाकर क्या बना दिया जाता था आपका कांसा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। हड़प्पाई स्थलों में जो कांस्य के औजार व हथियार मिले उनमें टिन की मात्रा अत्यंत कम है। ठीक है, टिन कम मिलाया जाता था। हड़प्पा समाज के शिल्पियों में केसरों कांस्य शिल्पियों के समुदाय का महत्वपूर्ण स्थान था। मोहनजोदड़ो से बने हुए सूती कपड़ों का एक टुकड़ा मिला है तथा कई वस्तुओं पर कपड़े की छाप देखने में आई है। कताई के लिए तकलियों का इस्तेमाल होता था। उसके बाद आता है आपका ईंटों की विशाल इमारतें दर्शाती हैं कि स्थापत्य महत्वपूर्ण शिल्प था। हड़प्पाई लोग नाव बनाने का कार्य भी जानते थे। ठीक है, तो नाव बनाने से भी वो परिचित थे। मिट्टी की मोहरें बनाना और मिट्टी की पुतलियां बनाना भी महत्वपूर्ण शिल्प थे। स्वर्णाकार चांदी, सोना और रत्नों के आभूषण बनाते थे। सोना चांदी संभवतः अफगानिस्तान से और रत्न दक्षिण भारत से आते थे। वो लोग सोने चांदी के आभूषण जरूर बनाते थे, तो सोना चांदी वो अफगानिस्तान से मंगाते थे और रत्न दक्षिण भारत से मंगाते थे। ठीक है, कुम्हार के चाक का अधिक प्रचलन था तथा हड़प्पाई लोगों के मृद भांडों की अपनी प्रमुख विशेषताएं थी। ये मृद भांडों को चिकना और चमकीला बनाते थे। ठीक है, कुम्हार के चाक का अधिक प्रचलन था और हड़प्पाई लोगों के मृदभांडों की अपनी प्रमुख विशेषताएं थी। ये मृदभांडों को चिकना व चमकीला बनाते थे, चिकने व चमकीले एकदम से देखते ही आकर्षित करने वाले मृदभांड बनाते थे। ठीक है, तो ये था आपका शिल्प और तकनीकी ज्ञान। तो ये आपका आज का यहाँ पे कंप्लीट होता है। आज हमने पढ़ा था हड़प्पा संस्कृति का समय किस समय से किस समय तक रहा, कुछ प्रमुख स्थल उनके खोजकर्ता और वहाँ से हमें क्या क्या साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। उसके बाद नगर योजनाएं एवं संरचनाएं, कृषि के बारे में पढ़ा, पशुपालन के बारे में पढ़ा और शिल्प और तकनीकी ज्ञान के बारे में पढ़ा। ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में हम इससे आगे बढ़ेंगे क्योंकि यह चैप्टर थोड़ा लंबा हो जाएगा और वीडियो भी बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी और हम इसको एक वीडियो में कंप्लीट करेंगे तो आप बोर भी हो जाओगे और यहाँ से क्वेश्चन बार बार पूछे जाते हैं, इस वजह से हम इसको दो वीडियो में लेकर आ रहे हैं। कल हम इसमें पढ़ेंगे व्यापार, राजनीतिक संगठन, धार्मिक प्रथाएं और भी जो भी क्वेश्चन हड़प्पा संस्कृति से पूछे जाते हैं वो सब हम नेक्स्ट पार्ट में कवर करेंगे। ठीक है, तो आप धीरे धीरे करके पढ़ते रहना, कोई टेंशन की बात नहीं है। पूरी बुक को बहुत ही अच्छे से कंप्लीट करेंगे, कोई भी पॉइंट आपका यहाँ पे बचेगा नहीं, हिस्ट्री से आपका एक भी क्वेश्चन छूटेगा नहीं। ठीक है, तो धीरे धीरे करके हम पूरी बुक को कवर कर लेंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, फोर्थ चैप्टर के पार्ट टू में। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।